हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है study point यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं रीजनिंग के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। रीजनिंग के वीडियोस की प्लेलिस्ट बनी हुई है जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया है, तो आप उन प्लेलिस्ट के वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। तो चलिए हम लोग अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख रहे हैं कोडिंग डिकोडिंग का है ये। अगर कैमल को M F N B D लिखा जा सकता है तो टाइगर को उस कोड में कैसे लिखा जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोडिंग डिकोडिंग के बहुत सारे क्वेश्चन मैंने आपको करा रखे हैं। तो इस क्वेश्चन में सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है। अगर कैमल को M F N B D लिखा जा सकता है तो टाइगर को उस कोड में कैसे लिखा जाएगा? तो सबसे पहले आपको ध्यान देना, देखिए आप जो सी है, सी जो है यहाँ पे जा कर के डी हो जा रहा है, ठीक है। सी जो है यहाँ पे जा कर के क्या हो जा रहा है, डी हो जा रहा है। और ए जो है यहाँ पे जा कर के बी हो जा रहा है, ठीक है। और एम यहाँ पे जा कर के एन हो जा रहा है, ई जा कर के यहाँ पे एफ हो जा रहा है और एल जाके यहाँ पे एम हो रहा है। तो एक इंक्रीज़ हो रहा है, इंक्रीज़ एक अल्फ़ाबेट हो रहा है, मगर रिवर्स ऑर्डर भी साथ साथ चल रहा है, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं हम लोग टाइगर को कैसे कोडिंग करेंगे according to the this coding, ठीक है। तो टाइगर है, सबसे पहले आपका यहाँ पे टा-, टाइगर का यहाँ पे क्या हो जाएगा, टी के बाद क्या आता है, यू, यहाँ पे यू हो जाएगा। आई के बाद क्या आता है, जे आता है, तो यहाँ पे जे हो जाएगा। रिवर्स ऑर्डर में चल रहे हैं हम लोग। और जी का यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे एच हो जाएगा। और ई का क्या हो जाएगा, ई का हो जाएगा एफ। और इसी तरह आर का क्या हो जाएगा, आर का हो जाएगा एस, ठीक है। यानी कि S F H J U, ठीक है, जो कि हमारा ऑप्शन किस में दिख रहा है, S F H J U, जो कि हमारा ऑप्शन बी में साफ-साफ दिख रहा है, ठीक है। एक बार फिर से हम लोग ध्यान देते हैं कैसे हुआ है यहाँ पे। अगर आपको समझ में नहीं आया तो बस जस्ट इसका एक अल्फ़ाबेट इंक्रीज़ हो रहा है, मगर एक अल्फ़ाबेट इंक्रीज़ भी हो रहा है और फर्स्ट का लास्ट में चला जा रहा है, ठीक है। ये भी आप लोग को ध्यान देना है। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा आपका सही आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है सीरीज़ वाला है, ठीक है। नीचे दी गई श्रृंखला में अगला संख्या क्या होगा, ठीक है। यानी कि अगली संख्या यहाँ पे क्या होगी, यहाँ पे 121 दिया है, यहाँ पे 253 दिया हुआ है, 374, 495। नेक्स्ट वाला आपको बताना है कि यहाँ पे क्या होगा, ठीक है। तो ध्यान से हम लोग देखते हैं कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है। देखिए यहाँ पे आपका प्लस वाला ऑर्डर नहीं हो रहा है क्योंकि पैटर्न आपका यहाँ पे नहीं होगा, ना ही माइनस से होगा, ना ही मल्टीप्लाई से होगा। यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, जैसे कि यहाँ पे दिया है वन टू वन, ठीक है, यानी कि जो यहाँ पे टू आया है वो कैसे आया है, ये वन और वन को प्लस करने पर आया है टू, ठीक है। देखिए जो यहाँ पे सीरीज़ वाले क्वेश्चन होते हैं किसी भी तरह के, उनमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या वन टू वन को लिखा गया है, वन और वन को यहाँ पे प्लस करके टू लिखा गया है। अगर यहीं पे हम लोग बात करेंगे दो सौ तिरपन की, दो सौ तिरपन की, तो यहाँ पे पाँच कैसे आया है, पाँच आया है यहाँ पे, पाँच आया यहाँ पे दो और तीन को प्लस करके, ठीक है, दो और तीन को प्लस किया तो यहाँ पर पाँच आया। इसी तरह हम लोग नेक्स्ट वाला चेक करते हैं। नेक्स्ट दिया है तीन सौ चौहत्तर, यानी कि तीन सौ चौहत्तर, three hundred and seventy four, ठीक है। तो यहाँ पे सेवन कैसे आया, यहाँ सेवन आया है, थ्री और फोर को प्लस कर, यानी कि थ्री और फोर को प्लस किया तो यहाँ पे आ गया सेवन। नेक्स्ट वाला हम लोग देखते हैं, यहाँ पे है four nine five, four nine five, यानी कि यहाँ पे नाइन कैसे आया, नाइन आया है फोर और फाइव को प्लस करने पर, यानी कि फोर और फाइव को प्लस करेंगे तो यहाँ पे नाइन आएगा। यानी कि अब आपने देखा कि वन टू वन को प्लस किया तो टू आया, टू के बाद यहाँ पे फाइव आ रहा है, फाइव के बाद सेवन आ रहा है, सेवन के बाद नाइन आ रहा है, तो आपको लाना है इलेवन। तो बीच में आपको लाना है इलेवन, तो इलेवन कैसे आएगा, देखिए पाँच, अगर फर्स्ट ऑप्शन को देखते हैं तो पाँच पाँच को प्लस करेंगे तो दस आएगा, तो इलेवन नहीं आ रहा है। नेक्स्ट वाले में देखेंगे तो पाँच तीन को प्लस करने पर आठ आ रहा है, यहाँ पे बीच में दो है, हमको बीच में चाहिए ग्यारह, तो ग्यारह हमको यहीं दिख रहा है, और कैसे पाँच और छः को प्लस करेंगे तो ग्यारह भी आ जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा सही आंसर। इस वाले क्वेश्चन में क्या पैटर्न फॉलो किया गया है, यानी कि बीच वाले को लाना है अगल बगल की संख्याओं को प्लस करके, दो के अगल बगल, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे दो के बाद पाँच आया है, ये प्लस भी करना है, प्लस पैटर्न भी फॉलो करना है। दो के बाद पाँच, पाँच के बाद सात, सात के बाद नौ, नौ के बाद यहाँ पे ग्यारह, और ग्यारह कैसे आएगा, पाँच और छः को प्लस करके, तो ऑप्शन सी में साफ साफ दिख रहा है, ठीक है। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आएगा तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। और मैथ्स और रीजनिंग के लिए स्पेशल चैनल क्रिएट किया गया है, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उसको चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ये थोड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा आप लोग। क्वेश्चन क्या है, यदि six A seven B three is equals to sixty, eleven A nine B six is equals to one sixty five, तो ten A eleven B five क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को आपको बहुत अच्छे से ध्यान से देखना है क्योंकि इसमें थोड़ा आपको ट्रिकी क्वेश्चन ये है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा ज़्यादा आप लोग, क्वेश्चन समझिए फिर से।
दिया है six A seven B three. बस आपको यहाँ पे ए और बी में आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करना है, ए और बी में साइन का इस्तेमाल करना है। वो साइन कुछ भी हो सकता है, प्लस माइनस, डिवाइड का, मल्टीप्लाई का। तो पहले हम लोग यहाँ पे चेक करते हैं कि यहाँ पे साठ कैसे आ सकता है। देखिए अगर यहाँ पे हम लोग सात और तीन को प्लस करते हैं, बी की जगह प्लस लिख देते हैं और ए की जगह लिख देते हैं हम लोग क्या, मल्टीप्लाई, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सात और तीन हो जाएगा दस, ठीक है, और दस में छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा साठ, ठीक है। यानी कि कौन सा पैटर्न फॉलो हुआ है, यानी कि पैटर्न फॉलो हुआ है six into seven plus three. इसमें बॉडमास का पैटर्न आपको नहीं फॉलो करना है, आपको यहाँ पे सिक्सटी लाना है, तो आपको यहाँ पे कैसे भी सिक्सटी लाना है। बॉडमास का रूल आपको दिमाग में नहीं रखना है। तो यहाँ पे six A seven B three कैसे आया, six into seven plus three, सात और तीन होता है दस, और छः को दस से करेंगे गुणा तो आ जाएगा साठ, जो कि यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा है। अब यही पैटर्न हमको नेक्स्ट वाला में भी फॉलो करना है। तो कैसे होगा, eleven A nine B six, ठीक है। तो कैसे होगा ये, यहाँ पे मैंने कहा था आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है, यहाँ पे प्लस करना है, यानी कि नौ छः क्या होता है पंद्रह, यानी कि ग्यारह गुणे पंद्रह, और इसको जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सिक्सटी फाइव आ जाएगा, ठीक है, जो कि यहाँ पे वन सिक्सटी फाइव दिख रहा है। अब यही पैटर्न हम लोग नेक्स्ट वाले में फॉलो करके आपको अपना आंसर लाना है, यानी कि ten A eleven B five, इसको आपको सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करना है, देखिए मैंने क्या कहा आपको, एक जगह क्या करना है मल्टीप्लाई, और बी की जगह क्या करना है प्लस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग नंबर भी रख लेते हैं, ten into eleven plus five, ठीक है, ten into eleven plus five, तो इलेवन और फाइव क्या होता है, इलेवन और फाइव होता है सोलह, और सोलह में दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा एक सौ साठ, जो कि हमारा ऑप्शन बी में साफ साफ दिख रहा है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझाया मैंने इसलिए टाइम लगा है, और एक क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व हो जाएगा। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है, नीचे दी गई श्रृंखला में लुप्त संख्या ज्ञात करना है। यहाँ पे जो है ये क्वेश्चन मार्क, यहाँ पे आपको बताना है कौन सा डिजिट होगा, और उसके बाद आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है, which is एक सौ दस, एक सौ सत्रह, एक सौ नौ और एक सौ बीस। ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन है sixty, sixty nine, eighty five, question mark one forty six, ठीक है। इसको सॉल्व करने के लिए पहले हमको इसमें पैटर्न देखना होगा। देखिए यहाँ पे सिक्सटी से सिक्सटी नाइन कैसे हुआ है, सिक्सटी से सिक्सटी नाइन होने के लिए उसके बाद सिक्सटी नाइन से एटी फाइव कैसे होगा, फिर एट्टी फाइव से वही यहाँ पे होगा, फिर यहाँ पे होगा। ये कैसे आएगा देखिएगा, सिक्सटी से सिक्सटी नाइन होने के लिए यहाँ पे आपने प्लस नाइन किया है। उसके बाद सिक्सटी नाइन से एट्टी फाइव होने के लिए यहाँ पे प्लस आपका सोलह हुआ है। उसके बाद यहाँ पे अभी क्वेश्चन मार्क है, उसके बाद यहाँ पे है वन फोर्टी सिक्स, यानी कि यहाँ पे एक बार तीन का स्क्वायर है, फिर चार का स्क्वायर प्लस किया है, फिर हम लोग पाँच का स्क्वायर प्लस करेंगे, उसके बाद छः का स्क्वायर प्लस करेंगे। तो यहाँ पे हम एट्टी फाइव में एट्टी फाइव में पच्चीस ऐड करते हैं तो देखते हैं हमारा क्या आता है। पाँच पाँच दस और आठ दो दस ग्यारह, एक सौ दस, ठीक है। अब हमें चेक करना है कि एक सौ दस में अगर हम लोग छत्तीस प्लस करते हैं तो एक सौ छियालीस आएगा कि नहीं। अगर एक सौ दस में छत्तीस यानी छः का स्क्वायर प्लस करते हैं तो हमारा एक सौ छियालीस आ रहा है, जो कि सही पैटर्न फॉलो हो रहा है। तो आपने क्या किया है, थ्री का स्क्वायर एक बार प्लस किया है, एक बार फोर का स्क्वायर प्लस किया है, एक बार फाइव का स्क्वायर प्लस किया है, एक बार सिक्स का स्क्वायर प्लस किया है। तो जब हम एटी फाइव में यहाँ पे फाइव का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी फाइव प्लस करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, हमारा आ जाएगा पाँच पाँच दस ग्यारह, एक सौ दस, जो कि ऑप्शन ए में साफ साफ दिख रहा है, ऑप्शन ए में। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आएगा। वीडियो को लाइक आप लोग ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर भी ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगर कोई भी डाउट हो आप क्वेश्चन में आपको तो आप लोग ज़रूर पूछेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, नीचे दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, आपको ये संख्या बताना है। इसमें मैंने ऑप्शन नहीं दिया है, इसको मैं डायरेक्ट सॉल्व करके आपको बताऊंगी। यहाँ पे है सात आठ नौ बारह तेरह चौदह दस ग्यारह बारह पंद्रह सोलह सत्रह। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे नौ कैसे आया ये आपको पता करना है। तो हमने क्या किया, देखिए दस माइनस सात तीन आया, तीन प्लस करेंगे, ग्यारह माइनस आठ तीन आया, प्लस करेंगे, बारह में से नौ जाएगा, तीन आया, और थ्री प्लस थ्री ये हो गया नाइन। अब यही सेम पैटर्न हम लोग नेक्स्ट वाले ट्रायंगल में भी फॉलो कराएंगे। तो पंद्रह माइनस बारह आपका आया तीन, ठीक है। इसी तरह सोलह में से तेरह गया, यहाँ पे भी आया तीन, और सत्रह में से चौदह गया, यहाँ पे भी आया तीन, और तीन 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 ये भी आया नौ, यानी कि यहाँ पे भी नौ आया और यहाँ पे भी नौ आया, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि सेम सेम ही नंबर आए, क्योंकि डिजिट ऐसी दे रखी है इसलिए नौ आया है, तो आपको ध्यान देना है इस तरह के क्वेश्चन को। ये आसान क्वेश्चन था तो यहाँ पे आ जाएगा क्वेश्चन मार्क की जगह नाइन, ठीक है। I hope ये सिंपल सा क्वेश्चन आपको समझ में आ गया है, कुछ नहीं करना था, बस माइनस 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 करके जो आएगा डिजिट प्लस कर देना है, माइनस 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 करके जो आएगी तीनों डिजिट उसको प्लस कर देना है। यहाँ पे भी तीन आया, तीन आया, तीन आया, तीन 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 नौ, यहाँ पे नौ, उसी तरह यहाँ पे भी तीन आया था, यहाँ पे भी माइनस करने पे तीन आया था, यहाँ पे भी माइनस करने पे तीन आया था, उसमें तीन तीन तीन, नौ तो यहाँ पे आ जाएगा नौ। सिंपल क्वेश्चन है आपको आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। आपको क्वेश्चन अगर समझ में आया, वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है कि मैं अगस्त ग्यारह को पैदा हुआ था, अरविंद मुझसे ग्यारह दिन छोटा है, इस वर्ष स्वतंत्रता दिवस सोमवार को पड़ता है तो अरविंद का जन्म किस दिन पड़ेगा? सबसे पहले आपको इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, फिर से मैं पढ़ाऊंगी। देखिए, मैं अगस्त ग्यारह को पैदा हुआ था, ठीक है, कब पैदा हुआ था? ग्यारह अगस्त को, ठीक है। इसके बाद क्या है, अरविंद मुझसे ग्यारह दिन छोटा है, ग्यारह दिन छोटा है, ठीक है, ग्यारह दिन क्या है, छोटा है। इस वर्ष स्वतंत्रता दिवस सोमवार को पड़ता है, ग्यारह दिन छोटा है यानी कि आप जो है ग्यारह उसमें ऐड करिए, ठीक है, तो क्या आया, आया बाईस अगस्त, ठीक है, बाईस अगस्त। छोटा है इसका मतलब माइनस नहीं करना है, प्लस करना है, ठीक है। अरविंद का जन्म किस दिन पड़ेगा, ठीक है, ग्यारह अगस्त को हुआ था जन्म, ठीक है, और ग्यारह दिन छोटा है यानी कि ग्यारह प्लस ग्यारह आपको लाना है बाईस अगस्त, ठीक है। और उस दिन क्या था, सोमवार और स्वतंत्रता दिवस। स्वतंत्रता दिवस आपको पता है कि किस दिन होता है, पंद्रह अगस्त को होता है स्वतंत्रता दिवस। और पंद्रह अगस्त को उन्होंने बता रखा है क्या है, सोमवार यानी कि मंडे, ठीक है, मंडे, इतना आपको ध्यान देना है। और ग्यारह प्लस ग्यारह करने पर आपका आया था बाईस अगस्त, ठीक है, बाईस अगस्त यानी कि पंद्रह अगस्त, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, साफ साफ मैं फिर से बता दे रही हूँ। देखिए पंद्रह अगस्त आपको लाना है बाईस अगस्त, और पंद्रह अगस्त को क्या है, यहाँ पे सोमवार है, ध्यान दीजिएगा, बाईस, पंद्रह के बाद सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, ठीक है। पंद्रह को सोमवार है, ठीक है, तो फिर पंद्रह को सोमवार है तो फिर से सात दिन बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, जस्ट एक हफ्ते बाद फिर से तो सोमवार ही होगा ना, ठीक है। यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा सोमवार यानी कि मंडे। बट आपको ये सब थोड़ा सा आपको लग रहा होगा कि कि अरविंद मुझसे ग्यारह दिन छोटा है तो प्लस क्यों किया, ठीक है, ग्यारह अगस्त को वो पैदा हुआ था, ठीक है, ग्यारह अगस्त को पैदा हुआ था, एक सेकेंड, जब वो ग्यारह अगस्त को पैदा हुआ है, ठीक है, तो अरविंद जो है उससे ग्यारह दिन छोटा है, ठीक है, तो अगले ग्यारह दिन के बाद पैदा हुआ ना, यानी कि ग्यारह प्लस ग्यारह, ठीक है, जो कि हुआ बाईस, और स्वतंत्रता स्वतंत्रता दिवस था उस दिन, और सोमवार यानी कि पंद्रह, ठीक है, पंद्रह से बाईस आप लोग जाएंगे तो पंद्रह को सोमवार है तो एक हफ्ते बाद भी सोमवार ही होगा, तो यहाँ पे सी हो जाएगा आपका आ, सही आंसर। इस क्वेश्चन में अगर कोई डाउट हो तो आप लोग ज़रूर पूछेगा, मैं फिर से आपको ज़रूर बताऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि संडे को अट्ठारह, मानसून को इक्कीस और ईयर को ट्वेल्व है तो थर्सडे को आप लोग क्या लिखेंगे? आपके सामने चार ऑप्शन है, छब्बीस, बयालीस, चौबीस और अट्ठाईस। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन फिर से पढ़िए। संडे को अट्ठारह लिखा जा रहा है, मानसून को इक्कीस लिखा जा रहा है, ईयर को बारह, तो थर्सडे को क्या लिखा जाएगा? तो सबसे सबसे पहले आपको देखना है कि इसमें क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है। Sunday, S U N D A Y, कितने अक्षर हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः अक्षर है, मगर आ क्या रहा है? अट्ठारह। अभी जस्ट हम लोग मान लेते हैं कि छः में तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो अट्ठारह आ जा रहा है। नेक्स्ट में भी हमको ये फॉलो करना है कि क्या नेक्स्ट में भी ये हो रहा है या नहीं। नेक्स्ट क्या है? M O N S O O N, ठीक है, कितने अक्षर है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। चलिए सात, इसमें भी हमने तीन से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे भी हमारा इक्कीस आ गया। हम लोग ईयर का देखते हैं, ठीक है, ईयर का भी हम लोग देखते हैं। यहाँ पे लिख ले रही हूँ वाई ई ए आर, कितने अक्षर है? एक, दो, तीन, चार। चलिए चार को तीन से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं तो यहाँ पे भी हमारा बारह आ जा रहा है। यानी कि पैटर्न हमारा क्या फॉलो हो रहा है? पैटर्न हमारा फॉलो हो रहा है कि जितने अक्षर हैं उतने में हम लोग तीन से मल्टीप्लाई कर दें। संडे में छः अक्षर था, छः में तीन से किया अट्ठारह, मानसून में सात था, सात में तीन से किया इक्कीस, ईयर में चार था, चार में तीन से किया बारह। अब इसी तरह Thursday, T H U R S D A Y, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, यानी कि आठ अक्षर है, आठ में तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा चौबीस, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आपने क्या किया, सारे अक्षरों को प्लस करके तीन से मल्टीप्लाई किया, सारे अक्षरों को प्लस करके तीन से मल्टीप्लाई किया तो चौबीस आ गया, जो कि ऑप्शन डी में हमारा साफ साफ दिख रहा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन क्या है आपके सामने, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से उसे चुनिए जो अन्य तीनों से अलग है। ऑड वन आउट को हमें करना है। चार आकृतियाँ दी गई हैं, चार में से तीन तो सेम है मगर एक जो है सेम नहीं है, आपको वही देखना। देखिए यहाँ पे क्या है, ये जो है बाहर की तरफ इसका मुंह है, इसका मुंह बाहर की तरफ है, इसका भी मुंह बाहर की तरफ है, इसका भी मुंह बाहर की तरफ है। नेक्स्ट में देखते हैं, इसका भी मुंह बाहर की तरफ है, इसका भी मुंह बाहर की तरफ है, इसका भी मुंह बाहर की तरफ है, इसका भी फेस बाहर की तरफ है। उसके बाद वाले में हम लोग देखते हैं, देखिए इसका मुंह बाहर की तरफ है, इसका मुंह बाहर की तरफ है, इसका मुंह बाहर की तरफ है, बट ये देख रहे हैं ये अंदर की तरफ है, ठीक है। तो ये हमारा अभी के लिए अलग हो गया, ये भी बाहर, ये भी बाहर, ये भी बाहर, ये बाहर। तो आपने देखा कि यहाँ पे जो है जो तीसरा वाला है ये अलग है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर। आसान क्वेश्चन था ये, क्या किया है, सभी में फेस बाहर की तरफ है मगर जो थर्ड वाला है इसमें बाहर की तरफ नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीडियो को आप लोग लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।
और क्वेश्चन है, नीचे दी गई श्रृंखला में अगला पद क्या होगा? ठीक है, अगला पद क्या होगा? देखिए, मैथ्स बेसिक्स के और रीजनिंग बेसिक के लिए अलग चैनल क्रिएट किया गया, मैंने आपको बताया था। उस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है कि नीचे दी गई श्रृंखला में अगला पद क्या होगा? चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। ठीक है, ध्यान से पढ़िए इस क्वेश्चन को आप लोग। देखिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि इंग्लिश में कितने वॉवल्स होते हैं। वॉवल्स होते हैं ए, ई, आई, ओ, यू. ठीक है, यहाँ पे ए है, ई है, आई है, ओ है, तो नेक्स्ट क्या होगा? यू होगा, ऑब्वियस सी बात है। मगर इसमें आप एलिमिनेशन मेथड से नहीं कर सकते क्योंकि सभी में यू दे रखा है। तो आपको क्या करना है, आपको एक तो पता चल गया यहाँ पे यू है। अब आपको पता करना है कि यहाँ पे बारह है, यहाँ पे अड़तालीस है, यहाँ पे छियालीस है, यहाँ पे एक सौ चौरासी है, तो यहाँ पर कौन सा डिजिट आएगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, देखिए इसमें मैं आपको बता दे रही हूँ क्या होगा। बारह में अगर हम लोग चार से मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है क्या, अड़तालीस। ठीक है, बारह में चार से मल्टीप्लाई किया अड़तालीस, मगर यहाँ पर है छियालीस, तो हम लोग अड़तालीस में से माइनस एक दो कर देंगे, माइनस दो करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा छियालीस, जो कि यहाँ पे हमें साफ-साफ दिख रहा है। ठीक है, अब है छियालीस, यहाँ पे है छियालीस, यहाँ पे एक सौ चौरासी, यहाँ पे आपको बताना है कि क्या होगा। तो अगर हम लोग बारह में चार से मल्टीप्लाई किया था ना, बारह में चार से किया था, अब छियालीस में चार से करेंगे तो छियालीस में हम लोग चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, चौबीस, वन एटी फोर यहाँ पे आ गया। इसके बाद हम लोगों ने क्या किया था, माइनस टू किया था, यानी कि एक सौ चौरासी में से दो करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा एक सौ बयासी। ठीक है, यू एक सौ बयासी, जो कि हमारा ऑप्शन ए में साफ साफ दिख रहा है। मैं फिर से बता देती हूँ, वॉवेल होते हैं ए ई आई ओ यू, ए ई आई ओ यू आया यहाँ पे। उसके बाद क्या किया गया है, बारह में चार से मल्टीप्लाई किया गया अड़तालीस, तो बारह में चार से किया गया अड़तालीस, अड़तालीस में से मैंने माइनस टू कर दिया तो यहाँ पे आ गया छियालीस। अब इसी तरह छियालीस में चार से मल्टीप्लाई कर देना है तो आएगा एक सौ चौरासी, छियालीस में चार से मल्टीप्लाई किया एक सौ चौरासी। अब एक सौ चौरासी में से माइनस दो कर दें क्योंकि यहाँ पे भी माइनस दो करके छियालीस आया था, तो यहाँ पे आ जाएगा एक सौ बयासी। तो यू एक सौ बयासी, जो कि हमारा ऑप्शन ए में साफ साफ दिख रहा है। यहाँ पे हम लोगों ने दस क्वेश्चन को, रीजनिंग के दस क्वेश्चन को डिस्कस किया, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्रिक भी मैंने बताई है। तो आज हमने केवल दस क्वेश्चन को डिस्कस किया। मैथ्स के क्वेश्चन अपलोडेड है, साइंस के अपलोडेड है, तो आप वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो ज़रूर पूछिएगा। Thank you so much for watching. Thank you.